नमस्कार दोस्तों किरत की सीरीज में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम N.E.F.T. के लेट होने की बात करेंगे कि N.E.F.T. लेट क्यों होती है उसके क्या क्या रिजन होती है और उस लेट N.E.F.T. के ऊपर हमें क्या रेक्शन करना चाहिए उसके क्या कंप्लियनट है यह क्या करना चाहिए तो इस टॉपिक पर हम बात करेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तो N.E.F.T. एक bank से दूसरे bank में fund transfer करने के process को कहते है जब एक bank से दूसरे bank में fund transfer होता है किसी भी bank से अगर आपने SBA से कोटक में किसी भी दूसरे बैंक में ट्रांसफर करना है तो उस पर सैस को एनियाफ्टी कहते हैं इसकी कोई लिमिट नहीं होती है और इसका जो टाइम पिरियड होता है मैंने एक पीछे वीडियो बनाई थी कि जिसमें मैंने बताया था कि एनियाफ्टी को क्रेडिट होन करना रहा हूं तो दोस्तों अगर आपने ऐनियाफ्टी करी है तो जब भी हमनजिए करते हैं नच्चिक्राइब जो है एक बैंक से दूसरे पहुंचने के लिए और भी या के कि यह एक टाइम के लिए फस जाती है उससे पाती है यह जितना उसका नॉर्मल प्रसेस होता है एक गंटे का तो इस वह एक टाइम के लिए फस जाती है उस सर्वर में तो वो टाइम पे क्रेडिट नहीं हो पाती है जितना उसका नॉर्मल प्रसेस होता है एक गंटे का तो उसको थोड़ा ज्यादा समय लग जाता है कितना समय चोबिस गंटे का समय मतलब जिस जिस वर्किंग डे में आपने करी और चार वज़े आपने सुवह अगरassen些 करी है बारा बज़े करी एक बज़े करी हैun तो भो शाम तक जाके ऐर्थ स कोई भी हबड़ा जबड़ी करनी की जरूरत नहीं है आप वेट करिए पूरे दिन का शाम को साथ आठ बजे तक एनिफ्टी क्रेडित हो जाती है और अगर एनिफ्टी क्रेडिट नहीं हो तो वह बापस अपने अकाउंड में पैसे बापस आ जाते हैं अगर आपने सही बैंक बैंक अपने फ़र नहीं बैंक ट्रंसफर करते समय आपने सहीं बैंक अकाउंडाड किया है तो थो उसका रोकी बैंक सफिक बापस नहीं तो दोस्तों इस तरह से अगर आपके किसी वज़ा से लेट हो गई है तो कोई भी हटबड़ा हट करने की जरूरत नहीं जरूरत नहीं वो अपने आप टाइम पे पहुंच में परे आप ही वह अपने टाइम लेकर ऊप्रसेस लेकर ऑ्वह पूँंच जाएगी तो श्बूस्तों यही